इतिहाद न्यूस को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इन ही चंद सब्सक्राइब के साथ मैं अचिपाद करता हूँ शुक्रिया वाइस चेर्मेन साथ कोई भाशन की शकल में नहीं है एक शोक संतप्त गनतंत्र के एक अधना नागरीक समझे या एक जन प्रतिरिदी समझे उसकी योड़ से कुछ बातें कहीं जा रही है और सबसे पहले माफी नामा उन तमाम लोगों को जिनकी मौत को भी हम एक नॉलेज नहीं कर रहे हैं जो हम जानी रहे हैं को मारे गए तो ये माफी नामा सर्सर्थ मेरा नहीं है मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि मई के महिने में मैंने छे आर्टिकल लिखे संसर चलने ही रही थी कहां अपनी शिकायत ले जाते किसे कहते मुझे भाजपा के मित्रों ने कई साथियों ने कॉल किया बधाई दी मैं उनका भी एतराम करता हूँ और कहता हूँ कि ये भारोसा इस सदन का है कि हम सब को एक साजह माफी नामा उन लोगों के नाम भेजना चाहिए जिनकी लाशे गंगा में तैर रही थी किसी ने कह दिया ये किसी ने कह दिया वो सर दूसरी चीज मैंने कई कल सेक्रेटरी जनरल साजह से ही बात करने की कोशिश की बांकी जगह भी किसी दो सत्र के बीच में सर पाचास लोगों की अबिश्वरी आज तक कभी नहीं हुए संसदी ए इतिहास में राजीर सात्र क्यों मरत ही जाने की इस दुनिया से रहुनात महापात्रा जब मिलते थे गले लगाते थे बोलते थे जह जगह नात अच्छनक भूद ही ये पीरा व्यक्तिगत है आकड़ा मैं नहीं कहना चाहता हूँ मेरा आकड़ा तुम्हारा आकड़ा अपनी पीरा में आकड़ा ढूड़िये एक व्यक्तिग नहीं है बाहर उस सदन में किसी जानने वाले को ना कोया हूं सरब पीरप कह सकता हूं आकशीजन के लिए लोग फोन करते थे हम अरेंजने कर पाते थे लोग समागते है साँसाथ है आकशीजन ऊप्शा देगा सो फोन में पूरे दीन में शाम को बैटके देखते थे सक्सेस रेट दो सक्सेस रेट तीन हमको कौन सा आकड़ा कोई बताएगा साथ हमको किसी आकड़े की बात नहीं करनी है हमें देखना है कि जो लोग गए वो जिन्दा दस्तावेट छोड़के गए हैं मारे फेलियर का मैं आपकी बात नहीं कर रहा है आपके गएगा सतर साल में कुछ नहीं हुआ मैं उसमें जाना ही नहीं चाहता ये कलेक्टिव फेलियर है साहित तालिस से लेके अब तक की सारी जर्टारों का क्या बना दिया हमने मुझे पता नहीं था कि अस्पताल और अक्सिजन का क्या रिस्ता होता है सर इमांदारी से कहता हूँ मैं मेडिकल बैग्राउंट से नहीं आता हूँ सुपार से लोगों को दिखता था अक्सिजन अक्सिजन मैं तो रवाईयों के नाम तक शुरू में सर फननसियेशन चेकिए कि कैसे उचारन करूंगा यहालत और तब हम आक्नों की बात कर रहे है तब हम यह बात कर रहे है थैंक्यू फलाना साहब चिलाना साहब सर में यहां से निकलता हूँ बड़ा बहुत बड़ा बिग्यापन लगा हुआ है मुफ्त बैक्सिन मुस्त राशन मुस्त ढलाज सर एक मिनट मैं ने किसी मैं फ्लीज प्लीज यहां बोलना चाह slept है अब मेरी बात सुझे आज शिक्राइपन नहीं कर रहा हूं आपसे यह वेलफियर स्टेट है ना एक साबन की टिकी अगर कोई गरीब गाउं में खरीद रहा है ना सर तो आडानी अंबानी के बरावर का करदाता है आप उसको कह रहे हो मुफ्ट, मुफ्ट वैक्शिन, मुफ्ट इलाज, मुफ्ट राशन नाई साब कुछ मुफ्ट नहीं है, उसका स्टेक है, इस वेलफेर स्टेक का कमिजमेंट है उसको आप डिनागरेक मत करिए, डिमॉनाइज मत करिए, उसे बाना मत बनाईए, ये आगरा है मेरा सर, मैं इसे पहले की कुछ और बाते कहूं, मेरे पास भी वक्त है सर, इस कोरोना को, मैं भी मानता हूं, मेरे कुर्व के वक्ता, कुछ कह रहे थे, ये चैलेंज है हमारे लिए सर, बहुत बड़ी बड़ी बाते हैं, नए ने कानून की हो रही है, राइट टू हेल्थ की बात क्यों नहीं करते हैं हम लोग, राइट टू हेल्थ, स्वास्त का अधिकार, उसमें कोई किंतू परंतू लेकिन परंच नहीं, सीधे तोर पे स्वास्त काधिकार, कॉंस्टिशनली गारेंटीज, राइट टू लाइफ के साथ लिंक करिए, किसी अस्पताल की मजाल नहीं होगी, कि वो इस खिलवार कर पाए, उस राइट टू लाइफ का, कर हम कर सकते हैं, इस सदन और उस सदन में, राइट टू लाइफ, राइट वर्क पर इसलेशन लाइए, ताकि कोई आपदा आए, अभी तो हमारे लीडर अफ हाउस नहीं है, नहीं नहीं बने है, उनसे मैं कहता है, जब वो रेल मंत्री थे, हॉस्पिटालिस सेक्टर के लोग इसकी कौन सुनेगा सर, एक और अभुचीज हुई सी, कोरोना के दौरान, मानने यह उत्सा भापती महद है, जब हाकार मचा हुआ था, हॉस्पिटल के लिए, आइस्यू बेड्स के लिए, दवाईयों के लिए, यह हाकार जब मचा हुआ था, उस तोर में सर, कई चीजें ह करूंगा, उस हाकार में, सरकारे, मैं सिर्फ केंद्र को नहीं कह रहा हूँ, कई राजे सरकारे भी नदारत, वो गेर महीना कैसे बिताया है, इस मुल्क ने, हमारे सदन के कोई लोग बड़े मुश्किल से बच के आए, हमें नाम नहीं लूँगा, पूरे देश ने वो वक् मैं इसलिए बार बार इसको किये, सर इसलिए ये कह रहा हूँ, कि इसमें व्यक्तिगत पिला को ढूंगी है, तब हम इसका निदान ढूंड पाएंगे, मेरी नाओ, तुम्हारी नाओ, मेरा काल, तुम्हारा काल, ये तो बहुत कुछ हुआ, इस बहुत कुछ हुआ इस और शीजिया फिर्ट लिखा जो लोग इस दुनिया से चले गए उसमें कुछ मैंने सलाह दिती सरसरकार से और यह जो इस बीच में कहा गया कि सरकारें फेलने के सिस्टम फेल कर गया अरे सब यह सिस्टम को क्या है बच्छन से सुनते थे कि सिस्टम के पीछ होता है सिस्टम के पीशे एक संदचना होती है अगर वो सिस्टम टायम किया है चाहे दिल्ली में या किसी काउ़ की गलीओ में तो वहां की सरकारें पील कियों सिप्टम का नाम इसे मद दीजिए तो कि यही वो सिस्टम बनाते है सर बस दस सेकेंड लूँगा आज जैहिंद बोलने में भी वो खुलूस नहीं आ रहा है जो आम दिनों में हुआ करता है मैं सिर्ट इतना आपको आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ मैंने एक शिकायत नहीं की सर किसी से दे किसे शिकायत करेंगा आहत हूँ जगाना चाहता हूँ स्वेंग को भी आपको भी क्योंकि अगर गंगा में तैरती लाशे सर जिंदगी में डिगनिटी चाहिए मौत में उससे बरी डिगनिटी चाहिए हमने अंडिगनिफाइड डेट को विटनेस किया है और अगर हमने इसको दुरुस्त नहीं किया सर आने वाली सदिया माफ नहीं करेगी आप बड़े बड़े इस्ताहर छप वाओ अख़बारों के चार पन्ने रंग दो फलाना थैंक्यू फल सर इतिहास को थैंक्यू कहने का मौका मिलना चाहिए जैहिं सर अगर मेरी बात से फिर भी किसी को कस्ट पहुंचाओ मैं उन्हीं लाखों लोगों की जैट बाड़ी के विहाब पे आपसे माफी मानता हूं जैहि हुआ